दोस्तों आप लोगों ने अक्सर देखा है कि हमारे पास कोई भी चीज है जैसे कि अपने पास कोई ID proof है उसका जो front side है और उसका जो back side है ठीक है उसको एक ही page या एक ही background में हमको कहीं न कहीं जर्रत परती है ऐसे में दोस्तों आप लोग परेशान हो जाते हैं कि आप किस तर जानकारी चाहते हैं तो वीडियो को बीना skip करते हुए end तक देखे जब तक आप end तक नहीं देखेंगा आपको ये वीडियो समझ में आने वाली नहीं है दोस्तों आज के हाँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग ने अभी तक मेरी YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ जो बेल का आइकन वना है उस बेल का आइकन को भी क्लिक कर दे ताक कि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको सबसे पहले मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सकेगा तो चलिए दोस्तों बीना टाइम वेस्ट के आज के हाँ दे इस तो का नाम है इसन के हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने इस्प्लीट केमरा टाइप कर लिया है तो चलिए हम इसको सर्च कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने split camera को search कर लिया है अब आपको जो first में दीख रहा है उसको आपको download करना है तो चलिए हम इस पर click कर लेते हैं दोस्तों अगर हम इस camera के बारे में बात करें तो इसकी जो rating है वो 2.5 है ठीक है और इस apps की जो size है वो 8.3 MB की है और इसे 10K plus लोग download कर चुके हैं तो चलिए दोस्तों हम install पर click करके इस application को download कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं यह जो application है वो download होना start हो चुकी है दोस्तों देख पा रहे हैं कि यहाँ जो application है वो download हो चुकी है और मेरे जो mobile में जो installation है वो complete हो चुकी है तो आपको यहाँ पर नीचे क्या करना है एक open क option देख रहा है और second finish तो आपको यहाँ पर open कי option पर click कर लेना है तो चलिए हम यहाँ पर open के option पर click कर लेता है यहाँ पर मैंने open के option पर click कर दिया है जैसे कि आप लोग देख पा रहा है दोस्तों अब आपको क्या करना है ऊपर में दो symbol बने हुए है एक right में एक left में तो आपको क्या करना है left वाली symbol पर click करना है तो चलिए हम left वाली symbol पर click कर लेते हैं यहां से आपको कुछ permission मांगा जाएगा तो आपको इस permission को complete करना है तो चलिए हम इसको allow कर देते हैं आप भी इस तरह से allow करके से permission इसके बाद दोस्तों आप लोग देख भा रहा है यह जो camera है वो आटोमेटिक ऊपन होचुका है जिसमें आपको दो भाग दिखाई दे रहा है दो भागों में divided दिख रहा है जिसमें आप फस्ट वाला में फस्ट फोटो ले सकते हैं फर्ष्ट वाले फोटो को capture कर सकते हैं और सेकंड वाले में आप जिस भी फोटो को capture करना चाहते हैं उस फोटो को इस सेकंड वाले भागप स्लेक्ट करके आप फोटो ले सकते हैं तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम एक पहला फोटो ले लेते हैं इस तरह से आपको जो round का circle दिख रहा है इस पर click करके आप फोटो ले लिजिए तो यहांपर मैं जो पहला फोटो है उले लिया हूं अब चलिए दोस्तों अब सेकंड फोटो ले लेते हैं तो फिर से हम वह ही process करेगे round की बटन पर क्लिक कर लेते हैं दोस्तों यहां इस फोटो की जो background है उसको कम ज़्यादा करना चाहते हैं, तो आप इस तरह से जो नीचे आपको एक क्रसर दिखे है, इस क्रसर के माध्यम साप कम ज़्यादा कर सकते हैं, इस तरह से, जैसे दोस्तों आप लग देख पा रहा है, यहाँ पर कम ज़्यादा हो रहा है, तो इस त पर मैंने राइट के चीने पर क्लिक कर दिया है अब आप यहां से इस राइट के चीने को फिर से क्लिक करना है तो चलिए हम यहां पर राइट के चीने दिख रहा है इस पर फिर से क्लिक कर लेते हैं दोस्तों यहां पर मैंने क्लिक कर दिया है यहां लोडिंग हो गया है दोस् इस फोटो को Facebook में share करना तो Facebook पर click कर दिजिए और अगर आप Instagram में share करना चाहते हैं तो आप यहां से Instagram में भी share कर सकते हैं आपको जिसमें भी share करना है उसको आपको सबसे पहले select कर लेना है तो इस प्रकार से दोस्तों आप किन ही दो फोटो को आपस में एक ही background में जोड सकते ह हैं उसे merge कर सकते हैं दोस्तों इस प्रकार से आप split camera का use करते हुए आपके पास जो भी ID card है उसका जो front page है और उसका जो back page है उसको आप एक ही photo के अंदर या एक ही background का अंदर जोड सकते हैं उसे merge कर सकते हैं दोस्तों यहां वीडियो कैसे लगा अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और साथी साथ वीडियो को फ्रेंड सर्कल कंदर शेयर करें दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही कल फिर एक नए वीडियो को साथ मिलेंगे तब तक लिए नमस्कार